स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rajiv competitive class में। दोस्तों आए दोस्तों साथ में जो शिक्षक भर्ती जो आपका टीआरई के द्वारा एग्जाम लिया जा रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आज जो पढ़ने वाले हैं वो आपका प्रैक्टिस फोर सेट सेट जो है प्रैक्टिस सेट जो है वो फोर है। तो इसका part one, part two, part three, practice set one, practice set two, practice practice set जो थ्री है बना दिया गया। तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को जो प्रैक्टिस सेट है और इसमें सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन दिए हुए हैं, सारे सब्जेक्ट के, जिसको हम करने वाले हैं और इनसे आपके जरूर प्रश्न आएंगे आएंगे एग्जाम में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए आपके सबसे पहले हिस्ट्री से शुरुआत करेंगे कि पहला क्वेश्चन है कि बक्सर का जो युद्ध हुआ था किस वर्ष लड़ा गया था, तो ये क्वेश्चन करता है। दोस्तों आपको बता दें कि बक्सर का युद्ध जो है 1764 ईस्वी में लड़ा गया था। बक्सर का युद्ध जो है ये 22 या 23 अक्टूबर को हम कहते हैं कि जो 1764 में बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी और हेक्टर मुनरो और मुगल तथा नवाबों की सेनाओं के बीच लड़ा गया था। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आइए अगला क्वेश्चन है कि केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये आपका स्थित है जो आपका कम, जो कोयम्बटूर है, यानी 1992 में इसका स्थापना, जो स्थापित केंद्र गन्ना अनुसंधान संस्थान को भारत के तमिलनाडु के एक जगह है कोयम्बटूर, वहां स्थित है। ठीक है, तमिलनाडु का एक एरिया है ये। फिर देखिए आगे क्वेश्चन कहता है कि जो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये है आपका सी नंबर उत्तर प्रदेश में स्थित है। आइए दोस्तों आगे क्वेश्चन कहता है कि यूनिसेफ दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ग्यारह दिसंबर को, जो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 1946 में 11 दिसंबर को, जी हाँ 11 दिसंबर को दूसरे वर्ल्ड वार के बाद यूनिसेफ दिवस मनाने की घोषणा की थी। आइए आगे क्वेश्चन करता है कि गणतंत्र दिवस परेड, गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेने वाली भारत की पहली महिला फाइटर पायलट कौन थी? तो ये थी आपके ए नंबर भावना कंठ। ठीक है, भावना कंठ, जो फ्लाई फ्लाइट लेफ्टिनेंट भावना कंठ भारत की गणतंत्र दिवस की परेड में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर पायलट होगी। ठीक है, होगी। आइए आगे क्वेश्चन करता है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है C A S O four two H two O, यानी सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। One by two H two दिया हुआ है तो इसका मतलब वन हम लिखें बाय या फिर टू एच टू लिखें, कैल्शियम सल्फर ऑक्साइड और वाटर। ठीक है, तो यह है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र। आइए दोस्तों आगे क्वेश्चन करता है कि हवा हवा में ध्वनि का वेग होता है, हवा में ध्वनि का वेग होता है, हवा में ध्वनि का वेग होता है 332 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, आइए आगे क्वेश्चन कहता है कि E is equal to M C square का प्रतिपादन किसने किया? तो बहुत ही अच्छा question, E is equal to M C square का प्रतिपादन किसने किया, किसने दिया ये E is equal to M C square? तो ये आपको सबको ही पता होगा, ये अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया है, अल्बर्ट आइंस्टीन। आइए आगे क्वेश्चन कहता है कि मतलब अल्बर्ट आइंस्टीन की बात कर लें तो E is equal to M C square जो फॉर्मूला है वो आइंस्टीन के थ्योरी यदि यदि थी और उन्होंने ऊर्जा का द्रव्यमान जो सापेक्ष है यानी सापेक्षता के इस विशेष सिद्धांत का दावा था कि ऊर्जा को द्रव्यमान और द्रव्यमान को ऊर्जा में बदला जा सकता है, इस फॉर्मूला से ये पता चला। आगे देखिए क्वेश्चन कहता है माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध है, माइटोकॉन्ड्रिया का किससे संबंधित है? ये श्वसन से संबंधित है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? किसी भी कोशिका के अंदर पाया जाता है यह, और जिसका मुख्य काम कोशिका के हर हिस्से में ऊर्जा पहुंचाना होता है, और इस कारण माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस भी कहते हैं। ए I D S AIDS में डी का तात्पर्य क्या है? डी का मतलब क्या है? देखिए ए डी ए जो ए I D S है उसका पूरा नाम जो है acquired immuno acquired immuno deficiency syndrome, ठीक है। तो इसका आपको अगर पूछ रहा है डी का, तो ये डी का क्या मतलब होगा? सी नंबर डेफिशिएंसी, ठीक है, डेफिशिएंसी इसका राइट आंसर होगा। आइए आगे क्वेश्चन कहता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना किस मुगल शासक के शासनकाल में हुआ? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इससे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये अकबर के काल में हुआ, अकबर के काल में। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो रही है, इसकी स्थापना तो हुई थी 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में, और भारत में इस समय मुगल बादशाह अकबर थे, ठीक है। आइए दोस्तों आगे का प्रश्न क्या कहता है उनको हम देखते हैं। आगे का प्रश्न कहता है कि भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन है? तो सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन है? यह है परमवीर चक्र है। परमवीर चक्र भारत का सर्वोच्च शौर्य सैन्य अलंकार है जो दुश्मनों की उपस्थिति में उच्च कोटि की शूरवीरता एवं त्याग के लिए प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे क्वेश्चन कहता है भारतीय संविधान के किस भाग के किस भाग में जो आपका निर्देशक सिद्धांत का वर्णन किया गया है? तो किस भाग में? तो भारत के ये आपका जो भाग चार है यानी अनुच्छेद छत्तीस से पैंतीस, छत्तीस से इक्यावन जो आपका अनुच्छेद है उसमें राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो D S D P S P है वो अवधारण आयसक संविधान से आई है। तो भाग चार इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? तो ये है आपका डी नंबर सतलज नदी पर। पंजाब में जो सतलज नदी है उस पर भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। कोशिका में ऊर्जा संचित रहती है, तो ये रहती है किसमें रहती है? तो ये रहती है आपका एटीपी में, एटीपी के रूप में रहती है। एटीपी का फुल फॉर्म क्या है? जो आपका एंडोनोइजिन ट्रीफॉस्फेट है। फिर ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? तो ओजोन परत जो है पृथ्वी के समताप मंडल के निचले भागों में पृथ्वी की सतह के ऊपर लगभग 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर की दूरी तक पाई जाती है और यह सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी आने से रोकती है। तो इसका आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा समताप मंडल। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहता है कि मानव शरीर में जल की मात्रा होती है, तो मानव शरीर में जल की मात्रा सात प्रतिशत जल होती है, ठीक है। और मस्तिष्क में जो आपका बात कर ले पचासी प्रतिशत जल होती है और रक्त में सेवेंटी नाइन प्रतिशत जल होती है और फेफड़े में लगभग अस्सी प्रतिशत जल होती है। यहाँ पर मानव शरीर में बोल रहा है तो साठ परसेंट। परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? परमाणु बम जो है वो आपका नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। नाभिकीय विखंडन या फिर हम ना, नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन कह सकते हैं इसको, ठीक है। न्यूक्लियर फ्यूजन या फिर फ्यूजन भी कह सकते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन या फिर फ्यूज फ्यूजन भी कह सकते हैं। जी की यूनिट है, जी की यूनिट क्या है, इकाई मात्रा क्या है? तो ये है आपका C number N M square K G, N M square by K G, ठीक है, जिसे हम six point sixty seven multiply ten to the power minus eleven कहते हैं जिसे, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है। आगे क्वेश्चन कहता है कि man man of blood and iron के नाम से जाना जाता है, तो ये जाना जाता है बी नंबर ऑटो वन, ठीक है, ऑटो वन बिस्मार्क। अब ऑटो वन बिस्मार्क का जन्म जो हुआ था एक अप्रैल को हुआ था और यह एशिया के जो आपका एशिया का जो प्रधानमंत्री है जो 1862 से 73 और 1873 से 90 तक, और जर्मन साम्राज्य संस्थापक और प्रथम चांसलर जो 1871 से 90 तक रहा था, और उन्हें विश्व इतिहास के आयरन चांसलर भी कहा जाता है और man of world and iron भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपके कौन थे? आपके थे बी नंबर ऑटोमन बिस्मार्क। आइए डाक टिकट संग्रह का शौक क्या हो कहलाता है? तो ये कहलाता है फिलाटेली कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस किस पहले पर्यावरण मंत्री का हाल ही में निधन हो गया? तो ये हुआ था बी नंबर दिग्विजय सिंह जाला का। आइए आजाद आजाद बचपन की ओर नामक पुस्तक किस लेखक द्वारा लिखी गई? तो ये लिखी गई एक नंबर कैलाश सत्यार्थी के।
योजना आयोग का अंत किस प्रधानमंत्री ने किया? तो ये किया आपका ए नंबर नरेंद्र मोदी ने किया है, ठीक है, नरेंद्र मोदी ने। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन है, तो ये घूर्णन है आपका ए नंबर पश्चिमी से पूर्व की ओर घूरता है। हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है, हेमोग्लोबिन में उपस्थित होता है, लोहा का धातु उपस्थित होता है, आयरन उपस्थित होता है। देखिए आगे क्वेश्चन कहता है कि हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो मैंने पहले बता दिया था ये किस अभिक्रिया पर आधारित है, ये आपके नाभिकीय संलयन पर आधारित है, न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्न में से कौन मैग्नीफाइंग ग्लास की भांति प्रयुक्त होती है? तो ये होती है सी नंबर, सी नंबर आभारी लेंस। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है शरीर में वसा का संग्रहण मुख्यतः होता है, तो ये होता है शरीर में वसा का संग्रहण चर्बी में होता है, चर्बी में। बिना अपील, बिना वकील तथा बिना दलील का कानून किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? ये रॉलेट एक्ट को कहा जाता है, ठीक है। रॉलेट एक्ट को काला कानून भी कहा जाता है। यह काला, ये कानून तत्कालीन ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में उभर रहे राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलने के लिए बनाया गया था। आइए पीपुल्स डेली समाचार पर किस देश से संबंधित है? तो ये है आपका, ये दो ऑप्शन तो हो गए नहीं, ये है आपका किससे? ये है आपका चीन से। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि कौन सा भारतीय सशस्त्र बल ऑपरेशन दर्द हवा आयोजन करता है? तो ये करता है आपका बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, जो बीएसएफ कहते हैं इसको, जो 23 से 28 जनवरी तक होने वाले अपने ऑपरेशन दर्द हवा के तहत राजस्थान में पाकिस्तान सीमा पर निगरानी बढ़ाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एफआईडी किस खेल का अंतर्राष्ट्रीय महासंघ है? तो ये है एफआईडीई मतलब फेडरेशन इंटरनेशनल डैश एंचेंस, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर शतरंज से है ये। बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान अमार सोनार बांग्ला किसने लिखा था? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर ही ने लिखा था, ठीक है। आइए आगे क्वेश्चन कहता है कि शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य ऑक्सीजन का परिवहन करता है ये। आगे क्वेश्चन कहता है कि मनुष्य को सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, तो मनुष्य को सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है तो ये कार्बोहाइड्रेट से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। शरीर को ऊर्जा प्रदान करने के लिए सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड में टूटकर तुरंत ऊर्जा प्रदान करते हैं और उसके बाद प्रोटीन टूटता है, सबसे अंत में वसा टूटता है। पारे को जब एक बर्तन में रखा जाए तो मैनिक्स होता है। अब ये मैनिक्स क्या होता है? पारे का जब एक बर्तन में रखा जाए तो वह मैनिक्स उत्तल होता है, उत्तल होता है।
फिर निम्न में से किसका प्रयोग दर्पण को चमक देने के लिए किया जाता है? तो ए नंबर सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग दर्पण को चमक देने के लिए कर, करता है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बायोगैस में मुख्यतः होती है। बायोगैस में क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड एवं मीथेन ज्यादा होती है, इसमें मुख्यतः ज्यादा यही हो पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, आगे क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। आगे आपका क्वेश्चन है विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो यह है बी नंबर अफ्रीका महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कहता है कि ब्रेबोर्न स्टेडियम कहाँ स्थित है? ब्रेबोर्न स्टेडियम कहाँ स्थित है? ब्रेबोर्न स्टेडियम आपका है स्थित कहाँ पर? तो ये है आपका आ, सी नंबर ब्रेबोर्न स्टेडियम पश्चिम भारत में मुंबई में स्थित है। और एक ये क्रिकेट का मैदान है, ठीक है, ये क्रिकेट का मैदान है जिसे ब्रिटिश बॉम्बे युग में बनाया गया था। भारत में किस राज्य को टाइगर राज्य के नाम से भी जाना जाता है? तो 43 का हो जाएगा आपका बी नंबर मध्य प्रदेश को। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कहता है कि भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है आपका ए नंबर देहरादून में। किस देश ने खैबर बस्टर, खैबर बस्टर नामक एक नई मिसाइल का अनावरण किया है? तो ये किया है सी नंबर ईरान ने। दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक है, तो ये है ए नंबर बढ़ता है, इसमें क्या होता है? बढ़ता है। फिर हीमोफीलिया एवं आनुवंशिक रोग जिसका परिणाम है, तो ये है डी नंबर रक्त का, रक्त का क्या होता है इसमें? रक्त का नहीं जमना, इसमें रक्त का जमता नहीं है। फिर मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो ये होती है 48 का मानव शरीर के अंगुलियों में हड्डियों की संख्या ज्यादा होती है, अंगुलियों में, ठीक है। ट्रांसफार्मर प्रयोग में आते हैं, ट्रांसफार्मर जो है वो प्रयोग में आते हैं, ट्रांसफर जो आपके प्रयोग में आते हैं वो होते हैं केवल एसी परिपथ। एसी क्या है दोस्तों? एसी है एक alternating current, AC alternating current है जो हमारे घरों में लगा होता है, जो करंट है ना, जो हमारे घरों में करंट आता है, एक तो ब्लैक वायर एक ब्लू वायर से आता जाता है करंट, और एक डीसी, डीसी का जो डायरेक्ट करंट हो गया तो डीसी में नहीं होता है, सिर्फ ये एसी में होता है ट्रांसफार्मर का उपयोग, ठीक है। आइए, हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का व्यवहार किया जाता है? तो ये बी नंबर अवतल दर्पण के उपयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मुस्लिम लीग ने पहली बार कब पाकिस्तान निर्माण की मांग रखी थी? तो ये रखी थी सी नंबर 1940 को, 23 मार्च 1940 को पाकिस्तान ने निर्माण मांग रखी थी। और इन दिन मुस्लिम लीग जो लाहौर में एक प्रस्ताव रखा जिसे, जिसे बाद में पाकिस्तानी प्रस्ताव के नाम से भी जाना जाता है, और इसके तहत एक पूरी तरह आजाद मुस्लिम देश बनाने जाने का प्रस्ताव रखा गया था।
जो नदी डेल्टा नहीं बनाती उसके मुहाने को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है एस्चुरी, ठीक है, एस्चुरी कहा जाता है। और ये उच्च ज्वार क्षेत्र में होता है तथा ऐसे नदी इन निर्माण करती है जो रिफ्ट घाटी से होकर बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है डिगबोई किससे प्रसिद्ध है? डिगबोई किससे प्रसिद्ध है? तो ये है ए नंबर पेट्रोलियम से। उन्नीसवीं सदी में के अंत में वर्षों से यहाँ कच्चे तेल की खोज की गई थी और डिगबोई असम के तेल नागरी के रूप में जाना जाता है। भारत में बंजर भूमि का सबसे अधिक हिस्सा किस राज्य का है? तो ये है डी नंबर राजस्थान का, जो 84,923 किलोमीटर फैली हुई है राजस्थान में। राजस्थान का जो भारत के सर्वाधिक भूभाग में राजस्थान में ही फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम बताएं। तो ये था A number C number Meira Kumari, जो 2009 से 14 तक लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष रही और इसे आ, इसके पूर्व जो है वह मनमोहन सिंह के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार 2004 से 2009 में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय में केंद्रीय मंत्री रूप में कार्यरत थी। और लोकसभा की वर्तमान अध्यक्ष श्रीमती सु, सुमित्रा महाजन इस पद पर आसीन होने वाली दूसरी महिला है। आगे क्वेश्चन करता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है जिन्हें हम चिन्ह ई वी से डिनोट करते हैं, तो ये है ऊर्जा का, ऊर्जा का। आइए आगे कहता है मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी अंत ग्रंथि होती है, तो ये पीयूष, पीयूष अंत ग्रंथ होती है जो दिमाग में पाई जाती है, आपका मस्तिष्क में पाई जाती है और मटर के दाने के समान होती है। यह शरीर सबसे छोटी अंतस्रावी ग्रंथि होती है। मलेरिया रोग होता है, मलेरिया रोग होता है ये नंबर मादा एनाफिलीज द्वारा। अब मादा एनाफिलीज क्या है? मलेरिया बुखार मच्छरों के कारण से होता है और यह एक, एक तरह का संक्रमण रोग है जो फीमेल एनोफिलिन मच्छर के काटने से इस मादा मच्छर में एक खास प्रकार का जीवाणु पाया जाता है जिसे डॉक्टर भाषा में प्लाज्मोडियम नाम जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि गोलिया दर्पण की फोकस दूरी उसकी जो वृत्त त्रिज्या है उसकी है क्या है? तो ये ये आपका गोलिया दर्पण की फोकस दूरी उसकी जो व्रत वक्रता या वक्रता त्रिज्या है वो आधी होती है, आधी होती है ए नंबर। कौन सी अधातु कमरे के तापमान पर अवस्थित में पाई जाती है? तो ब्रोमीन पाई जाती है, बी आर जिसे कहते हैं, और इसका परमाणु संख्या जो होता है वो होता है पैंतीस, थर्टी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आइए। बुद्ध के जीवन की किस घटना महाविनिष्करण के रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है सी नंबर उनका गृह त्याग के। वह उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था जिसे बौद्ध ग्रंथ में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है।
प्रभासगिरी जिनका तीर्थ स्थल वे हैं, तो वे हैं, ये है आपका जैन। जैन है प्रभाश्री तीर्थ स्थल का संबंध जैन धर्म से है। यह उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में स्थित है तथा छठे तीर्थंकर प्रदम, प्रदम जो पदम प्रभु से संबंधित है और जिनका प्रतीक चिन्ह लाल कमल था। 24 जैन तीर्थंकर हुए थे कुल। इनमें से किस आयुर्वेदाचार्य ने तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी? तो ये किए थे सी नंबर सुश्रुत। ये शल्य चिकित्सा के पितामह और सुसूत्री संहिता के प्रणेता आचार्य सुश्रुत का जन्म छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में काशी में हुआ था। ठीक है, आइए चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित हैं? तो ये हैं चैतन्य महाप्रभु। इनका जन्म तो बंगाल में नदियों जिलों के नादिया जिले के चौदह सौ छियासी ईस्वी पूर्व में हुआ था और ये वैष्णव से संबंध करते हैं। ठीक है, और चैतन्य का बचपन का निभा निमाई था, निमाई। आगे देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से मुगल बादशाह में किसके अपनी आत्मकथा ऑटोबायोग्राफी फारसी में लिखी थी? तो ये लिखे थे मुगल बादशाह जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुके ए जहांगीरी फारसी भाषा में लिखी थी और इसमें जहांगीर ने स्वयं अपने सिंहासन पर बैठने के समय से लेकर अपने शासन के सत्तरवें वर्ष तक लिखा था। बाद में अपने स्वास्थ्य के खराब हो जाने के कारण उसे इस, उसने उसे लिखने का उत्तरदायित्व अपने बख्शी मोतमिन खां को सौंप दिया और जिसने उसे जहांगीर के शासन के उन्नीसवीं वर्ष तक पूरा किया था। और जहांगीर ने अपनी इस पुस्तक में अपने पिता के विरुद्ध किए गए अपने विद्रोह और नूरजहां से विवाद की परिस्थिति आदि का वर्णन बहुत संक्षिप्त में दिया है। आगे अष्टप्रधान नाम की प्रति मंत्री परिषद जो है वो है शिवाजी का प्रशासन मूलतः दक्षिणी व्यवस्था पर आधारित है। ठीक है, तो इसका आंसर डी नंबर मराठों का सम्राट शिवाजी मराठों से रहे हैं, मराठों के राजा। टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए थे? तो ये गए, मारे गए थे कब? 1799 में। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। आगे कहता है कि दयानंद सरस्वती जो है मतलब किसने निम्न में से किसने कहा था कि अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है? तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था। भारतीय समाज को पुरानी मान्यताओं या वैदिक मान्यताओं को पुनर्गठित करने चाहते हैं, ये पश्चिमी ज्ञान और पश्चिमी शासन के विरुद्ध थे। ठीक है, दयानंद सरस्वती राइट आंसर। कौन सी महत्वपूर्ण घटना जलियांवाला बाग नरसंहार के तरह तुरंत पूर्व घटी थी? तो ये घटी थी बी नंबर रॉलेट एक्ट का बनना, रॉलेट एक्ट का बनना। जलियांवाला बाग के बाद ही ये रॉलेट एक्ट बन गया था। सत वर्ष 1939 में कांग्रेस को छोड़ने का पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो ये की थी आपके किस दल की स्थापना? तो ये की थी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना, जो नाइन 1939 में किया गया। त्रिपुरी अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की थी। उन्हें गांधी जी के प्रत्याशी पटामी जो सीतारामैया को पराजित किया था और महात्मा गांधी और कांग्रेस कार्यकारी समिति ने मतभेद होने के कारण इन्हें अपना त्यागपत्र दे दिया और फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने। त्यागपत्र के बाद सुभाष चंद्र बोस ने 1939 में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की और यह संगठन वामपंथी विचारधारा से प्रेरित था। आइए अब मैथ की क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन कहता है कि 20 वस्तु का क्रय मूल्य एक्स है तो वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर एक्स वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर यदि लाभ प्रतिशत 25 है तो एक्स का मान बताए। एक्स का मान बताने का रहा है, माना वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो एक्स है, एक्स वस्तु का, एक्स वस्तु का क्रय मूल्य है एक्स, फिर 20 वस्तु का कितना क्रय मूल्य होगा, 20 ही होगा ना, जैसे एक्स का एस है तो एक्स वस्तु का विक्रय मूल्य, अब एक्स वस्तु का विक्रय मूल्य हम मान लेंगे 20, तो लाभ प्रतिशत जो है आपका 25% है, तो x is equal to twenty by hundred, hundred by एक सौ पच्चीस। अब इसको काट देंगे, काटने के बाद आपका आ जाएगा 16, तो 16 इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए उन्नीस छियानवे, छियानवे को दो भागों में इस प्रकार बांटे कि पहला भाग वन बाय सेवन दूसरा भाग वन बाय नाइन बराबर, तो छोटा भाग बताएं। छोटा भाग बताने कर रहा है, देखिए हम इन दोनों को रेशियो में लिख सकते हैं, x is equal to Y, तो seven is equal to nine ratio, इस तरह से रेशियो लिख सकते हैं। तो किस भाग में दो भागों में बांटा गया है, देखिए अब इन दोनों को जोड़ दीजिए, इन दोनों को जोड़ने के बाद कितना आ जाएगा 16, तो सात बाय सोलह करके मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन्टी सिक्स से, तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा फोर्टी टू इसका आंसर। किन्हीं पांच संख्याओं का औसत पैंसठ है तो पहली तीन संख्याओं का औसत सत्तर व अंतिम तीन संख्याओं का औसत पचपन है, तो दूसरी तीसरी संख्या क्या होगी, तीसरी संख्या पांच संख्याओं का मान जो है पांच गुना पैंसठ बराबर प्रथम तीन संख्या और अंतिम तीन संख्या, पांच गुना पैंसठ बराबर कितना है तीन सौ पच्चीस, हम कर लेंगे, और फिर तीन गुना सत्तर और फिर तीन गुना पचपन बराबर तीन सौ पचहत्तर, और तीन सौ पचहत्तर में कर देंगे तीन सौ पचहत्तर में तीन सौ पच्चीस को माइनस, तो पचास इसका राइट आंसर। आइए नेक्स्ट, छिया आपका जो दिया हुआ है सेवेंटी सिक्स, छिहत्तर व्यक्ति एक काम को बयालीस दिन में पूरा कर सकते हैं, तो छप्पन व्यक्ति उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, तो ये छिया जो आपका छिहत्तर व्यक्ति बयालीस दिन में पूरा करते हैं और छप्पन व्यक्ति कितने दिन में पूरा करेंगे, तो बयालीस मल्टीप्लाई में सेवेंटी सिक्स और बाय में छप्पन। अब देखिए करके देखिए आपका आंसर फिफ्टी सेवन, तो फिफ्टी सेवन डेज में करेंगे answer. Zero point zero point eighty भागा पाँच, तो जीरो पॉइंट एटी भागा पाँच अगर करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट सिक्सटीन आएगा। नेक्स्ट, छह सेमी ऊंचाई वाले एक ठोस बेलन का आयतन 231 सेंटीमीटर क्यूब है, तो बेलन की त्रिज्या क्या है, तो बेलन की त्रिज्या बताने कह रहा है, तो यहाँ पर बेलन का आयतन सबसे पहले फॉर्मूला क्या लगता है, pi r square, pi r square h. अब इसी फॉर्मूला से हम आंसर निकालेंगे तो 3.5 सेंटीमीटर।
देखिए 28% का प-, 450 प्लस 45% का 280 का मान बताएं, तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा दो सौ बावन। अट्ठाईस बाय सौ परसेंट का मतलब सौ हुआ और मल्टीप्लाई में का, का का मतलब क्या हुआ 450 और फिर प्लस में 45 का भी बटा में 100 और मल्टीप्लाई में 280। अब इन सबको करने के बाद कितना आ जाएगा 126 बाय प्लस 126, दोनों को जोड़ने के बाद आ जाएगा ना आपका आंसर दो सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि क्रिया, अ, क-, क्रिया मूल्य विक्रय मूल्य का 25% है तो लाभ प्रतिशत बताएं। क्रिया मूल्य मान लेते हैं विक्रय मूल्य 100, अ, क्रय, क्रय मूल्य 25, लाभ, लाभ कितना होगा, लाभ 100 में आपका 25 घटे पचहत्तर, तो पचहत्तर बाय पच्चीस गुना 100, काटने के बाद 300% आंसर। एक 70 सेमी लंबा तार को दो टुकड़ों के इस प्रकार काटा गया है कि एक टुकड़ा दूसरे टुकड़े का 2/5 है, तो छोटा टुकड़ा का आकार बताएं। छोटा टुकड़ा का आकार तो one ratio two by five is equal to five by five ratio two, तो सत्तर गुना दो बटा पाँच तो बराबर बीस आ जाएगा आंसर। किस कक्षा के 20 विद्यार्थियों की आयु का औसत अठारह वर्ष है तो दो अध्यापकों के आने से औसत तीन वर्ष बढ़ जाता है, तो अध्यापकों की कुल आय आयु क्या है? तो ये हो जाएगा आपका सी नंबर। बीस विद्यार्थी की कुल आयु तो बीस गुना अठारह ये तो तीन सौ साठ, और बाईस विद्यार्थियों की कुल आयु तो बाईस गुना इक्कीस तो बराबर चार सौ बासठ। अध्यापक की कुल संख्या जो चार सौ बासठ माइनस तीन सौ साठ तो एक सौ दो वर्ष आंसर। पंद्रह कर्मचारी एक दीवार को बीस दिनों में बना सकते हैं, तो कितने कर्मचारी इसी दीवार को बारह दिन में बना सकते हैं? तो इसका आंसर जो हो जाएगा बीस दिन में पंद्रह कर्मचारी, तो पंद्रह गुना बीस, और कितना दिन में कर रहा है बारह दिन में कितना बना पाएगा, तो कितने कर्मचारी बना पाएंगे, तो इन सबको करके मल्टीप्लाई करके देख लेना है। तो करने के बाद पच्चीस कर्मचारी आंसर, पच्चीस आंसर। एक ट्रेन अड़तालीस किलोमीटर घंटा की चाल से चलते हैं हुए, हुए प-, पचास मिनट के एक दूरी तय करती है, तो किस चाल से इतनी दूरी चालीस मिनट में तय होगी? तो ये होगी साठ किलोमीटर इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है दोस्तों, इसका जो ये क्वेश्चन है इसका ये पीडीएफ सेट है, आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट, कमेंट में एक लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम लिंक, और टेलीग्राम पर जाके ज्वाइन करके आप टेलीग्राम से इसका फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं इसका पीडीएफ, ठीक है। आइए, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक क्या है? निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक देखिए बत्तीस आठ बार है, चौदह चार बार है, फिफ्टी नाइन जो आपका बारह बार है, इकतालीस जो आठ बार है, अट्ठाईस दस बार है, सात सोलह बार है, चौंतीस पंद्रह बार है, ठीक है, तो बीस नौ बार है। अब यहाँ पर क्या करें, बहुलक कितना बार है, तो सात बार है बहुलक और सोलह बार इसका आंसर हो जाएगा, तो बहुलक सात बार है, ठीक है, सात बार है, इसको गिनो कितना, सात बार इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। ए क्यू, ए क्यू को कैसे लिख सकते हैं, तो ए क्यू को हम किस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई में ए मल्टीप्लाई में ए मल्टीप्लाई में, जितना पावर दिया रहता है उतना बार आपको, जैसे टू का क्यू लिखा रहता है तो दो को तीन बार मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन आपको पता ही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि व्याख्याता लागत मूल जो आपका अल्फ्रेड ने एक पुरानी स्कूटर चार सौ, चार हजार सात सौ रुपए में खरीदा और उसके मरम्मत में आठ सौ रुपये खर्च कर दिए, यदि वह स्कूटर को पाँच सौ अस्सी रुपये में बेचा तो प्रतिशत लाभ बताएं। लाभ प्रतिशत पूछ रहा है, लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला लाभ गुना एक सौ बटा क्रय मूल्य, और इस फॉर्मूले से आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो लाभ गुना एक सौ बटा क्रय मूल्य तो आ, करेंगे अगर आपका आंसर तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। फिर देखिए प्रथम तीन संख्याओं का अनु समानुपात तीन नौ बारह है तो चतुर्थ संख्या बताए, तो नौ गुना बारह और बाई में तीन तो छत्तीस होगा ना आंसर, तो छत्तीस इसका आंसर है। आइए डी नंबर, किस कंपनी के, किसी कंपनी के एक बीस कर्मचारियों की मासिक औसत आयु जो पाँच सौ दो, पाँच हज़ार दो सौ रुपये है, तो दो कर्मचारी आन, आने से औसत एक सौ रुपये कम हो जाता है, तो कर्मचारियों की कुल मासिक आयु कितनी होगी? तो मासिक कुल आयु पता करने का रहा है, तो मासिक कुल आयु होगा बीस गुना पाँच सौ, पाँच सौ बीस कर देना है और फिर बाईस गुना पाँच सौ इक्कीस, और जितना आएगा उन दोनों को घटा देना है, तो आठ हज़ार दो सौ इसका आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साधारण ब्याज की दर से, साधारण ब्याज की दर से आठ सौ रुपये तीन वर्ष के रूप में रुपए में हो तो आठ सौ रुपये का वर्ष कितने में हो जाएगा, तीन वर्ष में कितना हो जाएगा? तो एक सौ छप्पन जो आपका दिया हुआ एक सौ छप्पन और गुना एक सौ और वाई में आठ सौ गुना तीन, आंसर आपका निकल के आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो दो सौ बावन इसका आंसर होगा। इसका आंसर जो होगा वो होगा दस सौ बावन, एक हजार बावन, एक हजार बावन आपका हो जाएगा ए नंबर आंसर। देखिए पांच बराबर आकार के पंप एक साथ खोलने पर एक टंकी एक टंकी को भरने में सात घंटे भर सकते हैं, तो सात पंप उसे कितने देर में भरेगा? तो पांच पंप सात टंकी, तो सात बाय सात गुना पांच कितना आ जाएगा, पांच टंकी इसका आंसर। ए में बी से दोगुना अधिक क्षमता है तो बी तो दोनों मिलकर काम को अठारह दिन में पूरा करते हैं, बी अकेले उसी काम को कितने दिन में पूरा करेगा? तो बी अकेले उस काम को ए रेशियो बी तो टू इस टू वन कर सकते हैं, तो ए प्लस वन एक दिन का काम एक बटा अठारह, तो बी का अकेला काम एक बटा अठारह गुना एक बटा तीन तो एक बटा चौवन आएगा, तो चौवन दिन में पूरा करिएगा। अब देखिए इसको सिंपल सा भाग कर देना, भाग कर देने के बाद आपका आंसर फाइव पॉइंट ट्वेंटी फाइव। किसी संख्याओं के अंतिम अंक को दो है तो संख्या के घन का इकाई क्या होगा? अब संख्या का एक घन का एक संख्या का इकाई पता करने का रहा है तो इसका आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा घन मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पर टू ऊपर कर देंगे क्यू, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ होगा। यानी यदि किसी संख्या का इकाई या अंतिम अंक जो है दो है तो उस घन का इकाई क्या होगा, two to the power three यानी टू क्यू हो जाएगा इक्वल टू टू क्यू हो जाएगा। तो इसको हम इस तरह से two multiply two multiply two लिखेंगे, कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी छोटी संख्या बताइए कैसे, वह छोटी संख्या बताइए जो आरसी से जोड़ने पर पूर्ण वर्ग बन जाता है, पूर्ण वर्ग बन वर्ग बन जाता है। तो ये किसको जोड़ने पर बन जाता है, तो ये एक को अगर जोड़ देंगे हम अस्सी में तो पूर्ण वर्ग बन जाएगा। एक प्रतिशत का आधा कि, कितना होता है, एक परसेंट का आधा, एक परसेंट का आधा अगर आप निकालेंगे तो ये zero point zero zero five आएगा निकल के। चलिए पच्चीस महिलाओं की औसत आयु पच्चीस वर्ष है, तो दो महिलाओं का औसत आयु दो वर्ष कम हो, हो जाता है, तो जाने वाली महिलाओं की कुल क्या थी, तो दो महिला जाने की औसत जो है दो वर्ष कम हो जाता है, तो जाने वाली महिला की औसत आयु क्या होगी, पच्चीस महिला, पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस, और और तेईस महिला जाने के बाद अगर दो महिला गई तो तेईस महिला बचे, तो तेईस गुना तेईस पाँच सौ उनतीस वर्ष, तो जाने वाली महिला की कुल आयु छह सौ पच्चीस में पाँच सौ उनतीस घटा देंगे तो छियानवे वर्ष आंसर। एक कर्मचारी छह दिन में काम करके सात सौ पचास रुपये कमाता है, तो यदि वह सत्ताईस दिन में काम पूरा करता है तो वो कितना दिन कमाएगा, तो छह दिन में सात सौ पचास रुपये, तो तेईस दिन का सात सौ पचास बाई छह गुना तेईस तो दो हजार आठ सौ पचहत्तर रुपये कमाएगा। एक टायर को पंचर है, एक एक टायर एक टायर में दो पंचर है। अब एक पंचर से हवा नौ मिनट में निकलता है, दूसरे पंचर से हवा छह मिनट में निकलती है। तो यदि हवा लगातार निकल रहा है तो कितने देर में भरा हुआ टायर हवा पूरा निकल जाएगा। तो एक बटा नौ प्लस एक बटा छः, इसको हम इस तरह से भिन्न का जोड़ में निकालेंगे, पाँच बटा अठारह आएगा। इसको हम उल्टा कर सकते हैं, अठारह बाई पाँच, इसको पूर्णांक में लिखेंगे तो तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच आएगा आंसर, तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच। सी नंबर इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों, आगे का क्वेश्चन क्या कहता है उसको देख लेते हैं। चलिए, यदि बेलन का आयतन कीजिए कि यदि किसी आधार पर परिधि सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर और बेलन की ऊंचाई चालीस सेंटीमीटर है तो आंसर क्या होगा, तो आंसर देखिए तेरह हजार आठ सौ साठ सेंटीमीटर होगा। देखिए बहुजक, बहुभुजक के भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए जिसकी सभी आंतरिक कोणों का योग जो है दो सौ सोलह डिग्री है। तो आंतरिक कोणों की दो गुना बाईस बटा सात, हम फॉर्मूला जानते हैं टू पाई आर लगाएंगे। आधार की अगर परिमिति पूछे तो टू पाई आर, और इस फॉर्मूले से निकालेंगे आंसर, आपका आंसर निकल के आएगा चौदह।
यदि फ्लावर को चौदह के रूप में लिखा जाता है और डिस्टेस्ट को अठारह के रूप में लिखा जाता है, कोडवर्ड किया जाता है, तो बड़े जो दिया हुआ है B U R A U C R A T को किस रूप में कोडवर्ड में लिखा जाएगा? देखिए फ्लावर को अगर बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से छह वर्ड में लिखा जा रहा है। चलिए तो छह गुना अगर दो और प्लस दो जोड़ें तो उसमें चौदह आता है। तो वैसे ही आपका उसी तरह जो ये डिस्टेंस है उसको हम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ लेटर में लिखा हुआ है, तो आठ गुना दो और प्लस दो जोड़ दें इसमें तो हो जाएगा अठारह। अब वही आपका इसको भी देख लेना, ये आपका टोटल कितने लेटर में है तो दस लेटर में। अब तो दस गुना दो और प्लस दो कर देंगे तो कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बाईस। तो बाईस इसका राइट आंसर है। दिए गए संख्या श्रेणी में देखिए ये सब रीजनिंग के सवाल हैं, दिए गए संख्या श्रेणी के बीच सर्वश्रेष्ठ संबंध है दर्शाने वाले आरेख का चयन कीजिए। ठीक है, देखिए आरेख का चयन कीजिए तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा यही नंबर ये। यहाँ पर देखिए इस तरह से यहाँ पर शिक्षक, स्नातक और फिर आपका जो दिया हुआ है मेहनती। किसी प्रकार किसी निम्नलिखित में से चार संख्याओं में से तीन संख्या किसी प्रकार एक समान है और एक समान असमान उस असमान संख्या का चयन कीजिए। तो असमान संख्या का चयन कीजिए, असमान संख्या जो होगा होगा नौ सौ तिरपन, यानी नौ इज इक्वल टू पाँच करो प्लस तीन करो तो इस तरह से नहीं होगा, नॉट इक्वल कहलाएगा। ठीक है, पाँच प्लस तीन आठ होता है, नौ तो होता है। देखिए प पिता है क्यू का तथा आर, प जो पी है वो पिता है क्यू का और आर जो है पुत्र है एस का, टी भाई है पी का, तो क्यू बहन है आर की, एस किस प्रकार से संबंध है? तो देखिए एस जो है भाभी है टी की, ठीक है, तो भाभी इसका आंसर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा सी नंबर इसका आंसर। उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे संख्याओं से उसी प्रकार समान है जिस प्रकार पहला संख्या दूसरी संख्याओं से। तो उनतीस रेशियो तेरह और इसको समानुपात में प्रोपोर्शन में थर्टी सेवन दिया हुआ है, तो उनतीस माइनस तीन करो भागा दो करो तेरह, तो थर्टी माइनस थ्री करेंगे भागा दो करेंगे तो सत्रह आंसर। किसी भाषा का कोड देखिए, फ्राइड को G T L H L K लिखा लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा को केटल को क्या लिखा जाएँगे, तो इस तरह से हमको दिया हुआ है। तो देखिए सबको एफ प्लस जी एक जोड़ें आपका, फिर वही देख लीजिए आर प्लस दो जोड़ें तो टी हुआ, आ, फिर वो आई में थ्री जोड़ें एल हुआ, फिर डी में फोर जोड़ें एच हुआ, ई में फाइव जोड़ें तो एल हुआ। तो उसी तरह जो आपका है के में वन जोड़ेंगे, ठीक है, तो इस तरह से के में वन जोड़ेंगे तो एल होगा, कि ई में टू जोड़ेंगे जी होगा, टी में तीन जोड़ेंगे डब्ल्यू होगा, फिर टी में तीन जोड़े चार जोड़ेंगे तो एक्स होगा, और फिर ई में जोड़ेंगे पाँच क्यू होगा, और फिर सिक्स जोड़ेंगे, ई में सिक्स जोड़ेंगे तो होगा के। तो इस तरह से आपका आंसर क्या होगा, बी नंबर।
नेक्स्ट, निम्नलिखित चार अक्षर समूहों में से तीन अक्षर समूह किस प्रकार से एक समान है? एक समान यहाँ पर बताना है, असमान, असमान अक्षर समूह का चयन कीजिए। देखिए आपको सभी को जोड़ना, एक एक करके सबको एक प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस इस तरह से लेटर करके जोड़ते जाइए, आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो आपका आंसर जो होगा वो होगा D number, P Q T X. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से समीकरण का मान क्या होगा यदि प्लस का अर्थ घटाव है और भागा का अर्थ जोड़ है तो माइनस का अर्थ गुना है तथा गुना का अर्थ भाग है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर सिक्सटी नाइन। इसको कर लेना है आपको, करें भाग करके देखना है तो सिक्सटी नाइन। निम्नलिखित चार शब्दों में तीन शब्द किस प्रकार से एक समान है और एक शब्द असमान है? असमान शब्दों का चयन कीजिए। असमान शब्द का चयन करने का रहा है तो असमान शब्द जो होगा डी नंबर, बाधा, बाधा असमान। अलग जो आपको दिख रहा है। नीचे दिए गए समीकरणों को ठीक करने के लिए किन दो चिन्हों को परस्पर बदलना चाहिए? तो ये बदलना चाहिए इसको बी नंबर प्लस और माइनस को बदलना चाहिए। निम्नलिखित चार समूह में से तीन अक्षर समूह किसी प्रकार से एक समान है तो एक समान असमान असमान अक्षर पता कीजिए। तो असमान यहाँ पर एक माइनस एक माइनस एक और प्लस पाँच करिए, फिर माइनस एक माइनस प्लस माइनस चार करिए, फिर माइनस एक माइनस माइनस दो करिए और minus plus minus two plus minus one plus three, तो इस तरह से करेंगे तो आपका आंसर करके सी नंबर इसका आंसर। देखिए ये दिया हुआ A B A B B minus B A A, फिर minus A minus B A B minus A B A. तो इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं? तो इसको हम B A A B B के फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नीचे दिए गए समूहों को इस तरह से आपको पता करना है कि इसमें कौन इन चार शब्दों का एक समान है तथा अपना एक समूह बनाए, वह कौन शब्द है जो तीन समूहों से शामिल नहीं है, ये तीनों समूह से कौन सा शामिल नहीं है उसको बताना है। जैसे ये आपका 114 नंबर का है तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए भयानक, मध्य, औसत और मध्य, ये तो तीनों एक जैसा लग रहा है लेकिन भयानक अलग है इसमें। पेंसिल, शार्पनर, काला तक्षक, चौक, देखिए ये तीनों आपका एक जैसा लग रहा है लेकिन आपका देखिए सी नंबर काला तस्तक अलग दिख रहा है। ठीक है, तो इस तरह से प्रश्न भी आपके पूछे जाते हैं। एक पुरुष ने अपने पुत्र की तस्वीर की इंगित करते हुए एक औरत से कहा, उसका जो उसकी माँ तुम्हारी माँ की इकलौती पुत्री है, बताएँ उस औरत का उस पुरुष से क्या संबंध है? उस पुरुष से क्या संबंध होगा? पत्नी का संबंध होगा। उसकी माँ जो है उसकी इकलौती पुत्र है, माँ की इकलौती पुत्र। यदि 1980 में गणतंत्र दिवस शनिवार को 30 मार्च को 1980 को सप्ताह को कौन सा दिन होगा मनाया जाता है? तो 3 मार्च 1980 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा? तो सप्ताह का कौन सा दिन होगा?
ये पूछता है, देखिए आपको यहाँ पर इस तरह से 26 जनवरी से 3 मार्च तक का विषम दिन जो होगा पाँच होगा प्लस उनतीस होगा प्लस तीन होगा, तो पाँच प्लस एक प्लस तीन इज इक्वल टू नौ इज इक्वल टू नौ बटा सात बटा दो, सात जो कितने एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। अब इसमें प्लस दो जोड़ेंगे तो सोमवार ही होगा आंसर, सोमवार। कागज को खोलने पर कौन सी आकृति बनेगी? देखिए इस तरह से आपको अगर खोलें इसको तो कौन सी आकृति बन रही है ये बताना है। तो ये बन रहा है आपका डी नंबर, डी नंबर का आकृति बन रहा है। यदि किसी संकेतिक भाषा में डी ओ ई एस को फाइव एस थ्री तथा साइट को जो आपका दिया हुआ है फाइव डॉलर थ्री दिया हुआ है इस तरह से, और आपको पाँच ये दिया हुआ है परसेंट चार हैच थ्री लिखा जाता है, तो हमको यहाँ पर बताना है कि भाषा एडिट को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो भाषा एडिट को तीन पाँच चार हैच में लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में कोई बार दो शब्द दिया जाएगा और इसमें आपको चिन्ह बताना है, ठीक है, बताना है। चलिए तो ये आपका 120वां नंबर का आखिरी प्रश्न है। तो संवाददाता समाचार गुप्तचर, अब इन सब में आपको पूछ रहा है अलग क्या है, ठीक है। चलिए आप देखिए तो इसमें आपको अलग पूछता है क्या है, ये पूछ रहा है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर, मुख्य मुखबिरी, मुखबिरी अब इसका आंसर हो जाएगा। चलिए तो दोस्तों ये था आपका टोटल 120 नंबर का प्रश्न। दोस्तों आप टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करिए और उससे आप ये फ्री डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ। तो दोस्तों आगे का जो भी नोटिफिकेशन है उसको पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों के पास शेयर करें ताकि वो भी जानकारी ये नॉलेज ले सके। चलिए दोस्तों आगे का जो भी सेट है उसको पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, आगे का जो भी आएगा नोटिफिकेशन, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।